हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना YouTube channel Priyam terrace garden and culinary में स्वागत है दोस्तों। आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। तो गाजर का हलवा की रेसिपी जानने के लिए प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमारी ये रेसिपी कैसी है। तो यहाँ मैंने एक किलो गाजर ले ली हूँ दोस्तों, और मैंने यहाँ पिलर की सहायता से इसको छील के अच्छे से वाश कर लिया है। तो यहाँ मैं आज घिस के नहीं, काट के बनाऊँगी। तो चलिए अब पहले हम इसको काट लेते हैं। क्या है दोस्तों कि आज के भागा दौड़ के टाइम में हम लोगों के पास टाइम नहीं रहता है कि हम बैठ के पहले एक घंटा गाजर को घिसें, फिर हम बनाएँ। यहाँ मैं बहुत ज़्यादा मोटे टुकड़ों में नहीं काट रही हूँ, पतले पतले टुकड़ों में काट रही हूँ गाजर को। और हम सभी को लगभग पसंद रहता है गाजर का हलवा। कोई कोई होता है होगा जिसको नहीं पसंद होता होगा, लेकिन अधिकांशतः लोगों को गाजर का हलवा पसंद रहता है। तो लोग तो आधा इस टाइम की वजह से और मेहनत की वजह से नहीं बनाना चाहते हैं कि एक घंटा कौन बैठ के घिसेगा गाजर को और फिर गाजर का हलवा बनाएगा। तो आज मैं दोस्तों एकदम आसान रेसिपी बताऊंगी आप लोगों को, और इतना खाने में इतना स्वादिष्ट होता है कि पूछिए मत। आप विश्वास नहीं करेंगे, आपको यकीन नहीं होगा कि ये घर पे हलवा बना है। अगर कोई किसी से आप बताएंगे नहीं ना तो कोई आपको पता नहीं पाएगा कि घर का हलवा है कि मतलब कि दुकान से या हलवाई का बनाया हुआ हलवा है। तो यहाँ दोस्तों मैं लगभग इसको काट ली हूँ। ये रेसिपी मेरी माँ का है, जिसको मैं अपनी माँ से सीखी हूँ। अधिकांशतः तो बहुत सारी रेसिपियाँ मैं सीखी हूँ अपनी मम्मी से, लेकिन ये ख़ास तौर से मेरे लिए यादगार रेसिपी है ये। तो इसको आज मैं कढ़ाई तो बिल्कुल भी नहीं छूँगी, आज मैं इसको बनाने जा रही हूँ कुकर में। तो यहाँ मैंने सारे गाजर को काट लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। तो चलिए पहले हम इसको बनाना शुरू करते हैं हलवे को। तो जिसके लिए मैंने दोस्तों पहले बताया था कि मैं आज कुकर में बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ मैंने कुकर में एक बड़े चम्मच साइज़ से घी डाल ली हूँ, देसी घी। आप चाहें तो और भी घी डाल सकते हैं, बट मैं थोड़ा घी हमारे यहाँ लोग कम खाते हैं तो इसलिए मैं घी थोड़ा कम डाली हूँ। तो आज मैं इसको पानी में उबाल के नहीं, इसको भून के बनाऊंगी। गाजर के जो टुकड़े हैं इसको मैं कुकर में डाल के इसको भूनूंगी कुछ टाइम तक। तो यहाँ मैंने सारे गाजर को डाल दिया है दोस्तों। फिर मैं इसको पाँच से सात मिनट तक आपको लगेगा टाइम इसको अच्छे से रोस्ट करने में। तो आप इसको क्या करेंगे कि अच्छे से पहले इसको रोस्ट कर दीजिएगा। आप चाहें तो इसमें और भी घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। अगर इतने भी घी में बनाएंगे तो भी बहुत स्वादिष्ट होता है ये हलवा। बस आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ मैं गाजर को रोस्ट कर ले रही हूँ लगभग, और ये देखिए मेरा धीरे-धीरे कम भी होता जा रहा है दोस्तों।
तो इसको हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस कलछल से चलाते हुए इसको रोस्ट करना है। आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा जब तक ये अच्छे से रोस्ट न हो जाए। तो यहाँ हमारा देखिए अभी लगभग रोस्ट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको ढक्कन लगा के एक से दो सीटी लेके पहले इसको हम पका लेते हैं। आपका जितने सीटी में पकता हो गाजर उतने सीटी आप ले लीजिएगा। मेरे यहाँ तो एक से दो सीटी में पक जाता है, तो हम इसको दो सीटी लेंगे गाजर के हलवे को पकाने के लिए। तो यहाँ हमारा दो सीटी लेने तक का वेट करते हैं और लगभग हमारा ये दो सीटी हो भी चुका है। तो चलिए अब हम इसको खोल के देखते हैं दोस्तों। ये देखिए अब हमारा प्रेशर जो है एकदम ठंडा हो गया है सीटी। तो अब हम इसको खोल के देखते हैं दो सीटी लेने के बाद। और जैसा कि आप देख रहे हैं गाजर हमारा पक के तैयार है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम कढ़ाई में तो अब बनाएंगे नहीं, तो इसको मैं इसी से मैसर से इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। इसी में आप जैसा कि देख रहे हैं कि इसमें पानी कितना ज़्यादा निकल रहा है। आप इसमें पानी उबालते टाइम इसको पानी एक चम्मच भी इसमें मत डालिएगा, बस उसको रोस्ट करके और ढक्कन लगा के बंद कर दीजिएगा। आपके पास अगर मैसर नहीं हो तो किसी भी चम्मच, कलछल, किसी भी सहायता से आप इसको मैश कर देंगे तो आसानी से मैश हो जाएगा, ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं करनी होती है। तो यहाँ हमारा जैसा कि आप देख रहे हैं लगभग ये मैश हो चुका है। आज मैं इस गाजर के हलवे को न तो खोया से बनाऊंगी दोस्तों और न तो मैं किसी मिल्क पाउडर से बनाऊंगी। यहाँ देखिए अब हमारा मैश हो चुका है। तो चलिए पहले फिर से हम इसको गैस के फ्लेम को ऑन करते हैं और बिना खोया बिना मिल्क पाउडर के आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा और इतना स्वादिष्ट। बस आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने से। जान लीजिए विश्वास नहीं मानेंगे इतना स्वादिष्ट हलवा आप बार बार बनाने का आपका मन करेगा और इतने आसान तरीके से। तो इसको हम जो पानी इसका है दोस्तों, यहाँ दो से तीन मिनट इसको फुल फ्लेम में इसको हम पहले थोड़ा सा चला के सुखा लेते हैं पानी इसका। आप चाहें तो इसको कढ़ाई में फिर से दोबारा घी डाल के इसको अच्छे से भून सकते हैं, लेकिन मैं इस नहीं, इसको कढ़ाई में नहीं बनाऊंगी, आज मैं कुकर में ही बनाऊंगी और न तो दोबारा से घी भी डालूंगी। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ मलाई सहित आधा लीटर दूध, बड़े कप के साइज़ से ये लगभग आधा लीटर दूध है।
तो यहाँ मैं जो मलाई होता है, गाढ़ी मलाई, उसी गाढ़ा दूध, उसी को मैं यहाँ डाल दे रही हूँ। खोया क्योंकि मुझे डालना नहीं है तो मिल्क जो मलाई वाला दूध रहता है उसको डालने से इसका टेस्ट एकदम खोया वाला आता है और दूध जितना इसमें जलेगा वो खोया का ही काम करेगा। तो इसको हमें बीच बीच में चला के इसको पकाना है और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ चीनी एक कटोरी लगभग। आप जितना मीठा कम ज़्यादा खाना चाहें उस हिसाब से आप चीनी डाल सकते हैं। दोस्तों, अब मैं यहाँ चीनी और दूध को डाल के बीच बीच में चलाती रहूँगी और इसको पकाती रहूँगी। आप चाहें तो इसी बीच में और भी कोई काम कर सकती हैं, कोई इसमें ये नहीं है कि इसी के पीछे आप परेशान रहें, बस इसको आप बीच बीच में चलाते रहिए। तो इसको पकाने में हमारा टाइम लगभग दस से बारह मिनट, दस, पंद्रह से बीस मिनट, सॉरी, पंद्रह से बीस मिनट लगा है, लगता है। तो इसको दूध को जलने में अगर आप दूध कम डालेंगे तो काम, टाइम कम लगेगा, अगर दूध ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। तो उसी में डालने के लिए मैं यहाँ कुछ ली हूँ ड्राई फ्रूट्स, थोड़े से किशमिश, थोड़े से बादाम कटे हुए, थोड़े से काजू कटे हुए और थोड़ी सी पिस्ता। आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप अपने मन पसंदीदा ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास अभी जो अवेलेबल है मैं उसको डाल दे रही हूँ और जो कि हमें पसंद भी है। तो यहाँ मैं इसी में डालूँगी दोस्तों कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अब मुझे और भी कुछ नहीं डालना है, बस दूध और ड्राई फ्रूट्स से हमें गाजर का हलवा बनाना है। आप बीच बीच में इसको चलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे से पकड़ लेगा। तो जितना आप दूध इसमें डालेंगे उतनी ज़्यादा टेस्टी आपका गाजर का हलवा बन के तैयार होगा। तो दोस्तों यहाँ हमारा लगभग गाजर का हलवा बन के तैयार है। इसको पकाने में मुझे बीस मिनट का टाइम लगभग लगा है। मैं ज़्यादा फुल फ्लेम में नहीं की थी इसको, मैं मीडियम फ्लेम में इसको पकाई हूँ और इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि पूछिए मत। तो यहाँ ये देखिए हमारा बन के तैयार है गाजर का हलवा। तो हमारी रेसिपी दोस्तों यही थी आज की। मैं आसान तरीके से आप लोगों को बना के बताना चाहती हूँ कि हम मतलब कि हमारा काम भी हो जाए और मुझे कोई मेहनत भी नहीं करनी पड़े। आज के भागा दौड़ में कहाँ किसको टाइम है, तो चलिए अब हम इसको फटाफट सर्व कर देते हैं। गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। I hope कि दोस्तों हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप नए हैं तो भूलिएगा मत और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे हर, हमारे चैनल का हर एक वीडियो आप तक, उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए दोस्तों। तो ये थी हमारी रेसिपी।
तो हमारी रेसिपी अब यही थी दोस्तों, और इसको अब हम ड्राई फ्रूट्स से थोड़ा सा और सजा देते हैं। तो मिलते हैं किसी और नए वीडियो पे, किसी और नए टॉपिक के लिए। तब तक के लिए good bye, see you, take care, thanks for watching my video.